पटेल जी अहमदाबाद से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। प्रतीक जी नमस्कार, पूछिए क्या सवाल है आपका?
सर वही था कि अभी मैंने टाइटन लिया था इक्कीस सौ में, ऑप्शन लिया था इकतालीस बयालीस रुपये में।
हम्म
हाँ, वो अभी हाँ इक्कीस सौ का।
इक्कीस सौ का बताइए अल्पेश जी, इक्कीस सौ की कॉल ऑप्शन लिए तैंतालीस रुपए पे, एक लॉट है इनके पास।
देखिए अभी तो काफी नजदीक है। मैं सब इनको कहूंगा कि एक जो स्टॉप लॉस है वो करीबन दो हज़ार चालीस का है। जब तक स्पॉट लेवल दो हज़ार चालीस के नीचे क्लोज नहीं होता है ये इसके अंदर बने रह सकते हैं। फिर से कोई पुल बैक आएगा तो ये पुल बैक में इनको एक छोटा सा मुनाफा, क्योंकि इक्कीस सौ पचास के पास में फिर से जाने की चेष्टा पूरी पूरी कर सकता है। तो यहाँ पे मैं कहूंगा कि दो हज़ार चालीस का एक स्टॉप लॉस लगा करके ये बने रह सकते हैं।
दो हज़ार चालीस, एक बार कैश का वो दिखाइए प्राइस इसमें। दो हज़ार चालीस के स्टॉप लॉस के साथ आपको होल्ड करना चाहिए और आपका पैसा इसमें बन सकता है। अभी दो हज़ार सतहत्तर पर ट्रेड कर रहा है, आज भी पॉजिटिव ही ट्रेड कर रहा है। तो प्रतीक भाई आप थोड़ा सा वेट करिए, आ सकता है, लेकिन स्टॉप लॉस का बहुत सख्ती से ध्यान रखिएगा। मार्केट बहुत वॉलेटाइल है, इसलिए आपको इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। मुंबई चलते हैं निधि शाह के पास। निधि जी नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
नमस्कार सर, अ, मेरे पास ZENSAR टेक्नोलॉजी है at triple five hundred share और इजी माई ट्रिप है sir six ninety hundred share.
हम्म Okay,
So मैं व्यू है मेरा अराउंड वन मंथ का।
एक महीने का नज़रिया है। ZENSAR टेक्नोलॉजी सौ शेयर पाँच सौ पचपन पे, बताइए सर।
अगर एक महीने का नजरिया है तो यहाँ पे मैं कहूंगा इंट्राडे चार्ट के अंदर एक लोअर टॉप लोअर बॉटम की फॉर्मेशन बन चुकी है। यहाँ पे आपको लोअर लेवल्स देखने को मिलेंगे। चार सौ अस्सी का पहला टारगेट है, चार सौ अस्सी टूटते चार सौ पचास तक के लेवल यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। ये मुनाफे का ट्रेड होने के लिए मुझे डाउट है, तो यहाँ पे अगर कोई भी पुल बैक आता है तो आपको उसके अंदर से निकलना चाहिए। और दूसरा स्टॉक बताया नीरज जी कौन सा?
बताइए।
दूसरा स्टॉक इजी माई ट्रिप था ना,
हाँ वही वही तो बोला मैंने जी।
देखिए ये ये एक स्टॉक ने एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया पाँच सौ रुपए के ऊपर का, तो एक अच्छे खासे मूव इसके तरफ देखने को मिले। तो मैं कहना चाहूंगा कि इनको आ, इस प्रकार के स्टॉक में थोड़ा सा वक्त ज्यादा देना चाहिए। पाँच सौ के पास में ये और ऐड करें। मुझे लगता है कि एक बार के लिए सपोर्ट जो एक एक्यूमुलेशन करके निकला था तो ऊपरी तरफ की फिर से एक बार के लिए सपोर्ट को टच करके ऊपरी तरफ की मूव देगा, जो करीबन इसमें आपको छह सौ पचास से लेकर छह सौ अस्सी तक की मूव देखने को मिल सकती है। तो इजी माई ट्रिप करीबन पाँच सौ के पास में आप, आपको ऐड करने की मैं सलाह दूंगा और फिर आप मूव बने लेंगे, लेकिन थोड़ा सा वक्त आपको ज्यादा देना पड़ेगा।
ओके, तो easytrip में आप ऐड कर सकते हैं, साढ़े छः सौ तक के लेवल इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पे आप खरीदारी करके चल सकते हैं। अच्छा, ongc का चार्ट देखिए जरा, एक सौ तैंतीस रुपये पे स्टॉक पहुंच गया। थोड़ा सा एक महीने का चार्ट दिखाइए, लगातार स्टॉक ने एक बढ़िया रैली दिखाई। कैंडल चार्ट दिखाइए एक महीने का, क्रूड ऑयल की जो प्राइस रेंज है हालांकि वो बहुत नहीं बढ़ी है, वो बहत्तर से पचहत्तर के बीच में ही है, लेकिन डिमांड पुश है, स्ट्रेंथ बहुत है। हाँ, ये चार्ट देखिए अब आप, कितना इंटरेस्टिंग चार्ट है, इसमें कितने सारे ग्रीन कैंडल्स और ट्रेंड लाइन ऊपर की तरफ जाती हुई दिख रही है। आज गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट कहती है अस्सी डॉलर का प्राइस क्रूड में आपको देखने को जल्द मिल सकता है। अल्पेश, ये जो स्टॉक है बहुत ही अंडर वैल्यूड था और बहुत कम बातचीत भी इसमें होती है मार्केट में, लेकिन ये स्टॉक ने आउट परफॉर्म किया है और आप देखिए आज भी बढ़िया रैली इसमें बनती हुई दिख रही, चार परसेंट के आसपास के एक सौ तैंतीस तीस में पहुंच गया है। क्या लक्ष्य इसका रखे लोग? एक महीने में इक्कीस परसेंट चल चुका है।
देखिए नीरज जी, एक डिस्क्लोजर देना चाहूंगा, आपने अपने क्लाइंटों को एक सौ पच्चीस से लेकर एक सौ अट्ठाईस के बीच में यहाँ पे एक ongc में खरीदारी की सलाह दी है और ये ऊपरी तरफ का जो ब्रेकआउट है ये मैं समझता हूँ एक सौ अड़तालीस का इसका जो टारगेट है वो ये सेट होता है। तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में आपको एक सौ अड़तालीस तक के लेवल्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। अगर बाजार में कोई भी मुनाफा वसूली भी आती है तो एक सौ अड़तालीस that will provide very strong support to the stock, आप वहां पे भी एड कर सकते हैं। इस पूरे ट्रेड का जो एक रिवर्सल वैल्यू है वो करीबन एक सौ चौबीस है। एक सौ चौबीस के नीचे जब तक ये स्टॉक क्लोज नहीं होता है मेरा ध्यान, मेरा व्यू ongc में पॉजिटिव रहेगा और मेरे नियर टर्म के टारगेट है वो करीबन एक सौ अड़तालीस है, जो मुझे लगता है कि ये हासिल करके रहेगा।
ओके, एक सवाल और लेते हैं, अमित पांडे का है जिन्होंने ट्विटर पे पूछा है कि bpcl के शेयर उन्होंने चार सौ सत्तर रुपये पंद्रह पैसे पे ले रखे हैं। bpcl का चार्ट गई चार सौ सत्तर सत्तर रुपये पंद्रह पैसे पे, आ, इनको तो अभी नुकसान हो रहा होगा। bpcl में क्या करना चाहिए?
नहीं, यहाँ पे इनको डिविडेंड भी मिला है तो मैं समझता हूँ कि प्रॉफिट में ही है, कोई मतलब लॉस में भी नहीं है। यहाँ पे मैं समझता हूँ कि इनको बने रहना चाहिए। चार सौ के पास में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है bpcl के अंदर, तो यहाँ पे ये जो है जब तक ये वायलेट नहीं होता मुझे लगता है कि ऑन the upside में फिर से एक बाउंस आपको देखने को मिलेगा, जो बाउंस करीबन चार सौ चालीस से लेकर चार सौ पैंतालीस तक के रेंज का रहेगा।
ओके, तो अल्पेश बहुत बहुत शुक्रिया तमाम दर्शकों के सवालों के जवाब देने के लिए। और ongc पे एक Standard disclosure भी है अल्पेश का, उन्होंने अपने क्लाइंट्स को रेकमेंड किया है एक सौ पच्चीस से एक सौ अट्ठाईस के बीच में, तो ये आप ज़रूर ध्यान।
Thank you Neeraj.